चलिए बच्चों जल्दी जल्दी आ जाइए फटाफट, हरी अप, सारे बच्चे जल्दी से ज्वाइन करेंगे फटाफट जल्दी। बहुत खास दिन है बच्चों, आज चलेंगे महासागर की सैर पर। दुनिया के सबसे बड़े महासागर यानी प्रशांत महासागर, सबसे गहरे महासागर प्रशांत महासागर, जो एशिया से अमेरिका को डिवाइड करता है, प्रशांत महासागर। जल्दी से जुड़िए। चलिए हम आज टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जो जो बच्चे आ गए उनको लेके चलते हैं प्रशांत महासागर की सैर पर। तो बच्चों कैसा लग रहा है? देखिए मैं आ चुका हूँ प्रशांत महासागर पर। देखिए हम घूमने आ गए हैं प्रशांत महासागर की सैर पर। तो बच्चों हम आ गए हैं दुनिया के सबसे बड़े इस विशाल महासागर पर, जो सबसे गहरा भी है। इसकी गहराई है 11,022 मीटर यानी 11.022 किलोमीटर। तो बच्चों इतना गहरा और इतना विशाल है ये कि इसने एशिया से अमेरिका को डिवाइड कर रखा है। अब प्रशांत महासागर में हम देख पा रहे हैं बच्चों, ये क्या, ये देखिए कैसे इवापोरेशन हो रहा है। देखिए चारों तरफ इवापोरेशन हो रहा है, यानी कि पानी भाप बनकर कहाँ जा रहा है, ऊपर जा रहा है। ये इवापोरेशन का प्रोसेस एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर पर होता है, क्योंकि समुद्र या महासागर के पानी को कोई उबाल नहीं सकता, बॉइलिंग नहीं होती, इसमें होता है इवापोरेशन। बच्चों चलिए इवापोरेशन स्टेप हो चुका है, अब मैं आपको लेके चलता हूँ बादलों की सैर पर। तो बच्चों अब हम आ चुके हैं बादलों में, यानी अब हम जानेंगे कि कैसे इन बादलों का फॉर्मेशन होता है। इवापोरेशन मैंने आपको बताया, भाप जैसे जैसे ऊपर आती है, ऊपर जैसे जैसे हम जाते हैं धरती की सतह से, तापमान कम होता है यानी ठंडा होता है, और यही भाप जब ठंडी होती है, वही वेपर्स जब कूल होते हैं तो कंडेंसेशन प्रोसेस होता है, यानी वो पानी में कन्वर्ट हो जाते हैं छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स में, जो देख पा रहे हैं आप। और यही छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स बड़े बड़े रेन के ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। और फिर क्या होती है बच्चों, तो बच्चों अब देखिए बहुत तेज बारिश हो रही है, यानी कि कंडेंसेशन के बाद प्रेसिपिटेशन हो रहा है, सर भीग रहे हैं और स्नो पड़ने लगी है। देखो स्नो भी हो रहा है, तो स्नो को भी तो प्रेसिपिटेशन कहते हैं। भाई प्रेसिपिटेशन अब बस करो, इतना इत, इत, इतना नहीं झेल पाएंगे। बारिश हो रही है, प्रेसिपिटेशन हो रहा है भाई। अरे ये क्या ओले पड़ने लगे, ओले पड़ने लगे, हेल स्टोन, हेल स्टोन। तो बच्चों प्रेसिपिटेशन यानी पानी किसी भी फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में पानी जब कंडेंस होकर धरती पर वापस आता है तो उसे कहते हैं प्रेसिपिटेशन। और यही पानी जब इनफिल्ट्रेशन प्रोसेस करता है तो चला जाता है कहाँ पर, वाटर टेबल में, यानी स्टेप होता है परकुलेशन का। परकुलेशन का स्टेप हमारे वाटर टेबल को मेंटेन रखता है, ग्राउंड वाटर को मेंटेन रखता है, और इसमें लगते हैं बहुत साल, बहुत समय लगता है। तो परकोलेशन से ग्राउंड वाटर मेंटेन रहता है। सो बच्चों ये था Water Cycle का पूरा प्रोसेस।
एक और तरीके से इवेपोरेशन होता है बच्चों। कैसे होता है चलिए आपको बताते हैं। इवेपोरेशन ओशियन से तो आपने देखा ही था, इवेपोरेशन लीव्स से भी होता है। यानी हम क्यों कहते हैं कि हमें पेड़ पौधे लगाने चाहिए? क्योंकि पौधों के अंदर होती है लीव्स, और इन्हीं लीव्स के पोर्स के अंदर होता है स्टोमाटा, और स्टोमाटा से होता है क्या? ट्रांसपिरेशन, यानी जो एक्स्ट्रा वाटर होता है पेड़ पौधों के पास उसे वो क्या करेंगे? इवेपोरेट करके कहाँ पर? एटमॉस्फेयर में भेज देंगे। यानी इवेपोरेशन दो तरीके से होता है, एक तो पेड़ पौधों से और दूसरा ओशियन से। इसीलिए कहा जाता है पेड़ पौधे अगर लगाएंगे तो बरसात होगी, पेड़ पौधे लगाएंगे तो बरसात होगी, जंगल जितने घने होंगे बरसात उतनी ज़्यादा होगी। इसीलिए हमें कहा जाता है सेव ट्रीज। तो बच्चों चलिए चलते हैं अपनी क्लास में और आगे की जानकारी आपको क्लास में देंगे। तो बच्चों कैसा लगा आपको? तो बच्चों कैसा लगा आपको जानकर Water Cycle के बारे में? रिमोट मजा आया? तो ये प्रोसेस सारे क्लियर हुए Water Cycle के, घूम के आए हम लोग कहां पर? ओशियन की सैर पर। पैसिफिक ओशियन यानी सबसे बड़ा ओशियन, प्रशांत महासागर, धरती पे सबसे बड़ा और सबसे गहरा। देख लिया आपने, एशिया को अमेरिका से बांटता है। आज पूरे कॉन्टिनेंट्स को क्लियर करेंगे, ठीक है। विनायक से बात कराई, विनायक को कुछ प्रॉब्लम है क्या?
सर मैं बोल रहा है सर, जो आपने टेस्ट दिए हमें करने के लिए, सर उनमें से सर उनमें से जो रिलीजियस वाला जिसके अंदर 82 क्वेश्चंस है सर, उनमें से बस 46 बाकी के क्वेश्चन नहीं है उसमें।
जी बेटा। हाँ ठीक है उसमें कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं बेटा?
46, बाकी के क्वेश्चन नहीं आ रहे सर।
अच्छा, बाकी क्वेश्चंस आपको विजिबल नहीं हो रहे हैं। चलिए बाद में बात कर लेंगे, मैं टीम को बोलूंगा, टीम आपको प्रोवाइड कराएगी, ठीक है बेटा। विनायक चौधरी, ठीक है, नाम नोट करना टीम इसका।
सर मैं आपको मैसेज आपको मैं, सर मैंने आपको मैसेज भी कर दिया कि वो क्यों नहीं आ रहे, उनका स्क्रीनशॉट भेज दिया मैंने आपको।
आप कोई बात नहीं, वो आपकी क्वेरी, जो आपकी क्वेरी है वो रिजॉल्व कर दी जाएगी, ठीक है बेटा। अगर सबको एक क्वेरी है तो रिजॉल्व हो जाएगी, कॉमन क्वेरी। चलिए वाटर से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं वो सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। वाटर जो कि बेसिक एलिमेंट है किसका? अर्थ का। सारे बच्चे ध्यान से सुनेंगे। Water basic element is the earth. अगर पानी ना होता धरती पर, पृथ्वी पर पानी ना होता तो पृथ्वी पर लाइफ ना होती। पानी कितना है पृथ्वी पर? कितना परसेंट वाटर पृथ्वी पर? कितना परसेंट वाटर? 97% वाटर। कितना? 97.5% तो ओशियन का वाटर है, अकेले ओशियन में इतना पानी है, ठीक है। पृथ्वी पर 71% कितना है पानी, बाकी सब क्या है? बाकी सब है लैंड। 71% पृथ्वी पानी से ढकी हुई है। I am, am I right और रॉन्ग?
सही कह रहा हूं कि नहीं कह रहा हूं मैं? ठीक है, इसीलिए पृथ्वी को ब्लू ब्लू प्लेनेट भी कहते हैं। अर्थ को इसीलिए क्या कहते हैं? Blue planet. याद रखना, छोटे छोटे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, एक एक नंबर का, एक एक वन मार्क क्वेश्चन लेके, तब मत कहिएगा सर आपने पढ़ाया नहीं था। ठीक है, चलिए, ब्लू प्लेनेट अर्थ को कहते हैं। 71% तो वाटर है, और उस 71% वाटर में से 97%, 97%, 97.5% ओशियन में है। तो हमारे पास बचा कितना पानी सर? कितना पानी बचा? यानी कि ढाई परसेंट, ओनली ढाई परसेंट हमारे पास बचा क्या? फ्रेश वाटर। कितना बचा? फ्रेश वाटर ढाई परसेंट। उसमें से भी ध्यान से रहना, अभी देखना क्वेश्चंस आएंगे। ढाई परसेंट में से भी ग्लेशियर्स के पास है, ग्लेशियर्स के पास भी है, वही हमारे रिवर्स में है, वही हमारे पॉन्ड्स में है फ्रेश वाटर। ठीक है, जो हम मतलब खारा पानी है ओशियन का तो वो तो हम पी नहीं सकते, लेकिन ये फ्रेश वाटर तो पी सकते हैं। लेकिन ग्लेशियर्स में तो वाटर क्या है, आइस बना हुआ है, जमा हुआ है, इसको थोड़ी पियेंगे। कोई पी सकता है क्या आइस को? है कोई बच्चा जो ग्लेशियर्स का पानी पिएगा? कोई बच्चा है? चलिए नहीं है। तो रिवर्स, पॉन्ड्स, लेक्स और हमारा ग्राउंड वाटर, यानी जो जमीन के नीचे सबसे बड़ा सोर्स होता है फ्रेश वाटर का, ground water. One mark question आएगा, biggest source of fresh water, largest source, biggest source, largest source of fresh water, यानी पीने के पानी का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? ग्राउंड वाटर। लिख लीजिए, ground water is the biggest source of fresh water. भाई ग्राउंड वाटर सबके घर में आता है ना, या किसी के घर में ओशियन से पानी आता है? आता है तो बताओ फटाफट मुझे, मैं अभी वो पाइप लगाऊंगा ओशियन से, और कौन से वाले ओशियन से आता है वो भी बताओ। चलिए लिखिए, biggest source of fresh water is ground water. लेकिन, लेकिन अब ध्यान से सुनना, सबसे फ्रेश पानी किसको कहते हैं? सबसे फ्रेश पानी आपके ऑप्शंस में आएंगे चार ऑप्शन। सबसे fresh water is rain water, लिख लीजिए। सबसे pure form of water, pure form, सबसे प्योर फॉर्म ऑफ वाटर होती है रेन वाटर। बारिश का पानी सबसे शुद्ध होता है, लिख लीजिए। अब बताएंगे क्यों सर? सर ओशियंस का पानी ही तो वेपर्स बन के जाता है और कंडेंस होके वापस आता है, ऐसा ही है क्या? तो सर एक बात बताइए, वो तो खारा पानी होता है। आ, बेटा कौन कौन कह रहा है कि खारा पानी आता है वाष्प बन के, वेपर बन के? कौन कौन कह रहा है कि खारा पानी आता है? जल्दी बताओ। याद रखना बेटा, जब वाटर वेपर, जब वाटर वेपर बनते ही इवेपोरेशन के बाद, पृथ्वी बता रहा हूं मैं, सुनो, पृथ्वी अगर पानी में नमक घोल दिया जाए और उसको रख दिया जाए किसमें, सूरज की रोशनी में, यानी गर्मी में रख दिया जाए, इवेपोरेट हुए होने दिया जाए, तो नमक बाल्टी में रह जाएगा और पानी, शुद्ध पानी क्या होगा? शुद्ध पानी वेपर बन के ऊपर। कोई डाउट?
शुद्ध पानी वेपर बन के ऊपर। तो फिल्ट्रेशन का ये भी एक प्रोसेस होता है, जानते हैं आप? फिल्टर, पानी को फिल्टर करने का ये भी एक प्रोसेस होता है। सलाइन वाटर को ड्रिंकिंग वाटर बना दो, नमक नीचे पानी ऊपर, और ऊपर जाके पानी कंडेंस होगा और कंडेंसेशन कंडेंसेशन होने के बाद पानी वाटर ड्रॉप्स में कन्वर्ट होगा। चलिए फटाफट आपको Water Cycle समझाते हैं, यानी जल चक्र। पानी का पृथ्वी से जाना, सारे बच्चे सुनेंगे ध्यान से। पानी का पृथ्वी से जाना, किससे? सरफेस से जाना, एटमॉस्फेयर में, आकाश में, एटमॉस्फेयर वायुमंडल में जाना, इवेपोरेशन प्रोसेस से, ट्रांसपीरेशन, दो प्रोसेस से जाता है ना। किसी को इवेपोरेशन में डाउट? इवेपोरेशन में किसी को डाउट? अच्छा, शानवी को डाउट है क्या? चलो कोई बात नहीं। इवेपोरेशन क्या होता है बेटा? पानी, आप जब ग्लास में, आप अपने कपड़े धोते हो, शानवी कपड़े धोए कभी? शानवी ने अपने कपड़े धोए कभी? शानवी ने कपड़े कहाँ पे डाले सूखने के लिए? बाहर डाले, आउटसाइड होम, है ना। अब क्या हुआ, जब तुमने बाहर डाले कपड़े तो कपड़े सूख गए शाम तक। कैसे हुआ? जादू हुआ क्या? कैसे सूखे? जस्ट ड्यू टू इवेपोरेशन, वाष्पीकरण। वो जो पानी था आपके कपड़ों में वो धीरे धीरे भाप बन के एटमॉस्फेयर में क्या हुआ? मुंह से बोलो, उड़ गया, एटमॉस्फेयर में चला गया, ठीक है ना। ऐसे ही पानी कपड़ों में से उड़ जाता है, ऐसे ही पानी बाल्टी में भी कम हो जाएगा। कभी छत पे एक बाल्टी पानी रखो और पांच दिन बाद जाके देखना, लेकिन ऐसा करना मत, खोल के रखोगे तो डेंगू का मच्छर भी आएगा, एडिस इजिप्टी, है ना, आर्टिफिशियल कलेक्शन ऑफ वाटर। तो याद रखना कि मतलब ऐसा नहीं कि एक्सपेरिमेंट के चक्कर में एडिस से, एडिस के शिकार हो जाओ, फिर आपके प्लेटलेट खत्म होने लग जाएंगे, डेंगू हो जाएगा। तो आप सुनो मेरी बात ध्यान से। तो इवेपोरेशन का मतलब होता है जब पानी को बिना उबाले बॉइलिंग पॉइंट ना दिया जाए, कोई बॉइलिंग पॉइंट तो तब होगा ना जब मैं उसको चूल्हे में रखूंगा। कितना होता है? 100 degree Celsius boiling point of water. जिस तापमान पे पानी उबलना शुरू हो जाएगा वो है 100 डिग्री सेल्सियस, भाप में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। अभी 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 शानवी ने अपने कपड़े कोई चूल्हे पे थोड़ी रखे थे, रखे थे क्या? नहीं रखे थे ना। इसने क्या किया, ले आके नॉर्मल एयर में डाल दिए, एयर में डाल दिए, सनलाइट में डाल दिए, कपड़े अपने आप सूख गए। अपने आप नहीं सूखे, वो इवेपोरेशन के कारण सूखते हैं। लिखो, dry clothes due to evaporation, clothes becomes dry due to evaporation. याद रखना, कपड़े सूख जाते हैं इवेपोरेशन के कारण। अब एक बात बताओ, जब कपड़े सूख जाते हैं इवेपोरेशन के कारण तो क्या नदियों में, समुद्र में, महासागर, ओशियंस में क्या इवेपोरेशन नहीं होता होगा?
जल्दी बताओ, थम्स अप करके बताओ सारे बच्चे। थम्स अप, होशियार लाल थम्स अप करके दिखाओ इन बच्चों को, थम्स अप नहीं आता, इनको याद दिलाना पड़ता है। सारे बच्चे बताओ, ओशियंस का पानी, ओशियंस का पानी, यस ओशियंस का पानी इतना मजेदार आपको घुमा के लाया पैसिफिक ओशियन और ये सब, आपकी एनर्जी नहीं आ रही बॉडी में, तो मैं क्या करूं, अब मैं दिन भर थोड़ी घुमाऊंगा आपको ओशियंस में। चलिए, ओशियंस का पानी इवेपोरेट होकर जब सरफेस से कहाँ जाता है, आसमान में जाएगा। फिर आसमान में क्या होता है, कंडेंस हो जाता है। जब पानी ठंडा हो जाएगा तो फिर से बूंदे बन जाएगा, और बूंदे बनने के बाद में रेन होगी, प्रेसिपिटेशन होगा। प्रेसिपिटेशन यहाँ तक समझ में आया आपको, यानी वर्षण, बारिश होगी। ये तीन स्टेप समझ में आ गए, इवेपोरेशन, कंडेंसेशन। चलिए आगे चल के चलते हैं, आपको दिखाई देते हैं, नहीं तो सब बच्चे क्या करेंगे, सर दिखा तो रहनी है कुछ। चलो देख लो क्या हो रहा है, वाष्पीकरण। पहले क्या हो रहा है, यहाँ से क्या हो रहा है, वाष्पीकरण, यहाँ से क्या हो रहा है, इवेपोरेशन, फर्स्ट स्टेप। दूसरा स्टेप यहाँ पर हो रहा है कंडेंसेशन। क्या हो रहा है, कंडेंसेशन, यानी पानी क्या हो रहा है, भाप क्या हो रही है, ठंडी। जब क्या होती है, वेपर्स ठंडे हो जाते हैं, वेपर्स क्या हो जाते हैं, ठंडे, तो ठंडे होके वापस से पानी में कन्वर्ट हो जाते हैं। कभी देखा है क्या? चलो, किसने चाय बनाई है घर में? चाय किसने बनाई है घर में? सबने देखी है, उस बनाई किसी ने नहीं है, सारे कह रहे हैं मैंने मैंने। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, मान लेते हैं। तो यार मुझे पता है कितना काम करते हो तुम घर में सारे, बहुत कामकाजी बच्चे हो। तो तुमने चाय बनाई, तो चाय के जब मम्मी, जब चाय की प्लेट, चाय के उस पे बर्तन पे बनाने के बाद, बॉईल होने के बाद तुम प्लेट रख देते हो, तो वो ठंडी होने के बाद थोड़े थोड़ी देर बाद जब प्लेट हटाते हो तो क्या होता है उस प्लेट के नीचे? जल्दी बताओ मेरे को एक बच्चा, फटाफट किसी एक बच्चे से बात कराओ, क्या होता है उस प्लेट के नीचे?
Sir water droplets.
Water droplets होते हैं। सबने सुना कि नहीं सुना? थम्स अप करके बताओ। वाटर ड्रॉपलेट सुनाई दिया कि नहीं दिया? वाटर ड्रॉपलेट सुनाई दिया कि नहीं दिया सबको? ठीक है। तो ये क्या हुआ बेटा, वही जो वेपर्स थे वो ठंडे होके क्या बन गए, पानी की बूंदें बन गई, वाटर ड्रॉपलेट्स बन गई। और यही वाटर ड्रॉपलेट्स छोटी छोटी जब जुड़ जाती हैं एक दूसरे से तो बड़ी बड़ी ड्रॉप्स बन जाती है। क्या बन जाती है? बड़ी बड़ी वाटर ड्रॉप्स। क्या बन जाती है? Water drops. और उसी में तो सर भीग गए थे आज, उसी में सर क्या हो गए थे आज, भीग गए वाटर ड्रॉपलेट्स। ये बारिश हो रही है देखो, और यही जो बारिश होती है इसको क्या कहा जाता है बेटा? प्रेसिपिटेशन। क्या कहते हैं? प्रेसिपिटेशन, यानी कि वर्षण। वर्षा होती है ना, उसी की हिंदी होती है वर्षण। कंडेंसेशन को बोलते हैं संघनन। कोई हिंदी मीडियम वाले हो तो लिख लेना, संघनन मतलब जुड़ जाना, जब वेपर्स जुड़ के बूंदे बन जाते हैं, है ना। इवेपोरेशन को बोलते हैं वाष्पीकरण। क्या बोलते हैं? वाष्पीकरण। जल्दी जल्दी पढ़ लो, फिर क्वेश्चंस कराऊंगा और उसके आंसर तुम्हें पता ही है, सर तो पूरा कॉन्सेप्ट बता देते हैं, उसके बाद फिर क्वेश्चन तो बच्चे करते हैं अपने आप, धड़ाधड़ धड़ाधड़, फिर रुकते ही नहीं है, है ना।
कल एक कल एक लोगों ने क्लास देखी, बोले, सर, ये कौन सी पढ़ाई का तरीका है? पहले सारा बता देते हो उसके बाद। जादूगरी, यही तो जादूगरी है बेटा। प्रेसिपिटेशन, वर्षण, बारिश। अब ये वर्षण कुछ भी हो सकता है, ऐसे मत समझना कि खाली पानी गिरेगा। बारिश में स्नो भी गिरती है, पता है ना आपको? भाई कहीं पे मान लो टेम्परेचर कम होगा तो वहाँ पर पानी क्या होगा, रास्ते में ही बर्फ़ बन जाएगा। क्या हो जाता है? जल्दी बताओ। बारिश क्या होगा, टेम्परेचर कम होगा तो रास्ते में ही मतलब वायुमंडल में क्या होगा, जैसे ही पानी बनेगा तुरंत बर्फ़ बन जाएगा। टेम्परेचर बहुत कम होता है ना। कहाँ पे? भाई जम्मू कश्मीर में बर्फ़ पड़ती है तो वहाँ पे टेम्परेचर कम है ना, तो इसलिए फटाफट क्या होता है, बारिश नहीं पड़ती, बर्फ़ पड़ती है। तो बारिश की जगह बर्फ़ पड़ती है, टेम्परेचर कम, हेल स्टोन्स पड़ते हैं, ठीक है। बात कराओ साहिल से। जी बेटा
सर मैंने सुना है सर एसिड रेन भी होती है सर। एसिड रेन का मतलब क्या होता है सर?
अभी बताते हैं रेन में एसिड रेन क्या, यही तो मैं बताने वाला था। फिर मैंने सोचा कि आप कहोगे यार कि सारी गलतियाँ बता दी हमारी। प्योर फॉर्म ऑफ वाटर तो है, rain is a purest form of water. Rain, बारिश सबसे शुद्ध फॉर्म है वाटर की, लेकिन हम इंसानों ने सब बर्बाद कर रखा है। जो हम लोग पोल्यूशन करते हैं ना, उससे क्या होता है, SO2 sulphur dioxide सबसे ज्यादा मात्रा में क्या जाता है, एयर में जाता है, ठीक है। सारे बच्चे सुनेंगे एसिड रेन क्या होता है। Acid rain is a part of air pollution. Acid rain air pollution के कारण होता है। ये पोल्यूशन करते हैं हम लोग, गाड़ियों से धुआँ निकलता है, ये ऑल सारा कुछ जो भी धुआँ ऊपर जाता है ना, जाएगा तो एटमॉस्फेयर में ही। एम आई राइट और रॉन्ग, जल्दी बताओ। एम आई राइट और रॉन्ग, क्या मैं सही हूँ? सारा धुआँ कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा। अब ये जो धुआँ बेटा जी ऊपर जाएगा, ये क्या करेगा मुझे बताओ, क्या करेगा ऊपर जाके? जमा हो जाएगा। और जब बारिश होगी, पृथ्वी तो बस खाली हाथ खड़ा कर देता है, मैं बताऊँगा सर, पृथ्वी का हाथ ऊपर ही रहता है। तो मैं बताता हूँ, देखो एसिड रेन में सारा का सारा SO2 जो है ना, ये SO2 ये सारा जमा रहेगा SO2, और जैसे ये प्रेसिपिटेशन होगी, ये SO2 उसी के साथ घुल के वापस आ जाएगा। कहाँ पे? जमीन में। इसी रेन को बोलते हैं एसिड रेन। ये खतरनाक होती है। अब मैं क्या बताऊं कि बारिश खतरनाक होती है, अब खतरनाक होने लग गई बारिश, पहले नहीं थी। तो यही एसिड रेन के कारण क्या हो रहा है, मार्बल कैंसर हो गया। ताजमहल का जो मार्बल है वो पीला पड़ता जा रहा है, समझ रहे हो? मार्बल ताजमहल का पीला पड़ता जा रहा है, क्यों? इसी एसिड रेन की वजह से। ये लिविंग बीइंग को भी असर करता है और नॉन लिविंग बीइंग को भी असर करता है, पत्थरों को भी खराब करता है। ये खराब करेगा नहीं करेगा बताओ? जब गंदे गंदे केमिकल्स आएँगे पानी के साथ में तो एसिड रेन क्या करेगा, पत्थरों को भी खराब करेगा, ठीक है। बोला करो मेरे साथ में, अच्छे से समझ में आएगा। तो प्रेसिपिटेशन में कुछ भी गिर सकता है, बारिश भी गिरेगी, स्नो भी होगा, ओले भी गिरेंगे, और ओले गिरेंगे तो सिर में क्या होगा, चोट भी लगेगी, ठीक है। तो ये सारे काम होते हैं। अब फॉग क्यों पड़ती है? फॉग, मिस्ट सुना है? फॉग, फॉग क्या होता है?
आप सुनो मेरी बात ध्यान से, हाथ मत खड़ा करो। चलो पृथ्वी से पूछ लेते हैं, हाथ खड़ा कर रहा है पृथ्वी। चल पृथ्वी बता दे भाई, क्या बात है भाई, पृथ्वी बताएगा आज, पृथ्वी बता दे, ये हमारी छोटी तोप है, देखना ही बताएगा। चलो हाँ पृथ्वी, फॉग क्या होती है, फॉग क्यों होती है सर्दियों में, विंटर में फॉग क्यों होती है पृथ्वी, सबको बता दो आज।
सर सर मुझे सर मुझे क्वेश्चन है। सर सर मुझे क्वेश्चन है।
हम्म अरे मैं तुमसे क्वेश्चन कर रहा हूँ, तुम मुझसे ही क्वेश्चन कर रहे हो।
सर मुझे नहीं पता, मुझे क्वेश्चन है।
हाँ क्वेश्चन चलो पूछ लो, चलो पूछ लो।
सर हम हम ओशियन और सीज का पानी प्यूरिफाई करके हमारे लिए यूजेबल नहीं बना सकते।
यूजेबल कुछ लोग बना रहे हैं, कुछ लोग कुछ कंट्रीज में शुरू हो गए टेक्नोलॉजी, पर बेटा थोड़ा सा मुश्किल काम है तो कर रहे हैं लोग, ऐसा नहीं है, कुछ कंट्रीज में हो रहा है। इसराइल में हुआ था, इसराइल में हो रहा है, इसराइल में मोदी जी गए थे अभी, तो मैंने देखा था एक जगह, तो उनको ले गए तो उन्होंने वो प्लांट दिखाया कि हम कैसे ओशियंस के पानी को क्या कर रहे हैं, साफ कर रहे हैं। इसराइल के पास में वो ओशियन है ना, मेडिटेरियन सी लगता है, इधर इधर क्या लगता है, रेड सी लगता है, वो सारा चीज़ मेडिटेरियन सी वगैरह उसको कर रहे हैं वो लोग, ठीक है। चलिए देख लेते हैं भाई। पृथ्वी तुम करना, तुम बड़े हो ना तो फिल्ट्रेशन का काम करना, ठीक है, जरूर करना, वेरी गुड, बढ़िया सवाल है, ठीक है। मैंने तो मैं, मैं नहीं कर पाया, आप जरूर करना। चलिए तो एसिड रेन कर लिया। अब हम कहाँ पे थे, फॉग पे थे हम, फॉग पे। अब बच्चों ने सोचा यार ये, ये ठंडियों में फॉग कहाँ से कैसे पड़ जाती है। देखो मिस्ट का मतलब होता है जब थोड़ा सा धुंध होती है, थोड़ी सी होती है, यानी थोड़ी दूर तक दिखाई देता है, that is called mist. जब थोड़ी दूर की चीज भी दिखाई देती है, और जब दूर की चीज भी बिल्कुल नहीं दिखाई देगी, that is called fog. यानी मिस्ट का बड़ा भाई कौन, फॉग। बड़ा भाई है मिस्ट का, मिस्ट का बड़ा भाई कौन है, फॉग। अब फॉग बहुत ज्यादा हो गई, हमें दिख नहीं रहा है, क्यों हुई है? बच्चों को तो हमेशा जानना चाहिए क्यों हुई है, है ना। अभी डांस नहीं अंशुमान, अभी डांस नहीं, ठीक है, पहले समझ लो अच्छे से, ऑलवेज मस्ती नहीं। देखो फॉग क्यों, फॉग क्यों होती है, इवापोरेशन समझ में आ गया सबको? चलो ठीक है। देखो जब ठंडियों का मौसम आता है बेटा तो इवापोरेशन तो तब भी होगा, क्या विंटर में इवापोरेशन नहीं होगा क्या? होगा, लेकिन थोड़ा कम होगा। थोड़ा क्या होगा, कम होगा, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ता जाएगा तो इवापोरेशन का प्रोसेस भी तेज होता जाएगा। बोलो यस और नो। गर्मियों में इवापोरेशन तेज होगा, गर्मियों में कपड़े जल्दी सूखते हैं। शानवी के, शानवी ने बोला था मैंने कपड़े डाले थे, तो सर्दियों में देर में सूखते हैं कपड़े क्योंकि इवापोरेशन स्लो हो जाता है प्रोसेस, और गर्मियों में तेज सूखते हैं कपड़े क्योंकि इवापोरेशन का प्रोसेस फास्ट हो जाता है थोड़ा टेम्परेचर बढ़ते ही। तो लेकिन विंटर में भी इवापोरेशन तो होगा ही होगा, यस और नो होगा कि नहीं?
होगा। लेकिन अब क्या होगा, अब इवेपोरेशन होने के बाद, ये हुआ इवेपोरेशन, ध्यान से देखते रहना, ये हुआ इवेपोरेशन, दिखाई दे रहा है सबको, दिखाई दे रहा है ना, ठीक है, ये हुआ इवेपोरेशन, ठीक है। लेकिन अब ये इवेपोरेशन होने के बाद, चूंकि मौसम है किसका, ठंडी का, विंटर का, अब इस वेपर को ठंडा होने के लिए ऊपर जाने की जरूरत नहीं है, ये जस्ट अर्थ के सरफेस से थोड़ा ऊपर आते ही ठंडा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कंडेंस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कंडेंस हो जाएगा। इसीलिए तो फॉग हो जाती है फिर। और उस फॉग में जब हम बाइक चलाते हैं तो क्या होते हैं, कपड़े गीले। क्या होते हैं, कपड़े गीले। अरे वाटर ही तो होता है फॉग। क्या है, fog is a form of water, पानी की फॉर्म ही तो है फॉग। जल्दी बताओ क्लियर है क्या? अरे भाई कंडेंस, जब अर्थ के सरफेस पर पानी कंडेंस होने लग जाता है, सरफेस के ऊपर ही, जस्ट ऊपर ही, इसको क्या होगा, ठंडा हो जाएगा। भाई वेपर्स अभी बने ही हैं और तुरंत क्या आ गया, ठंडा मौसम। अभी उन्हें ऊपर जाने की जरूरत नहीं है, ठंडा विंटर पड़ रही है, विंटर का मौसम है ठंडा, तो वहीं के वहीं क्या हो जाएगा, पानी कंडेंस होने लग जाता है। थोड़ी सी ऊपर जाता है कंडेंसेशन स्टार्ट, कंडेंसेशन स्टार्ट, तो यहीं पर क्या क्लाउड्स बनने लग जाते हैं। वही तो क्लाउड्स होते हैं फॉग की फॉर्म में। समझ गए मेरी बात, समझ गए? चलो ठीक है, समझ गए तो आगे चलते हैं। अगर आप समझ गए तो दिखा देते हैं आपको। पहला प्रोसेस समझ गए, इवेपोरेशन ओके है, किसी को डाउट तो नहीं है? इवेपोरेशन ओके, वाटर वेपर्स में चेंज होगा, वाटर वेपर्स में चेंज होगा एट एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर। याद रखना बॉइलिंग में टेम्परेचर दिया जाता है, लेकिन इवेपोरेशन एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर पर होता है। इवेपोरेशन हमेशा सरफेस ऑफ वाटर पे होगा, हमेशा किस पे होगा, सरफेस पे होगा। इवेपोरेशन हमेशा किस पे होगा, सरफेस पर होगा। बात करा दो साहिल से, बात करा दो, क्या कह रहा है ये, कंफ्यूजन है बच्चों को। एटमॉस्फेरिक, जी बताएं जी।
सर जैसे आपने बताया सर बॉइलिंग पॉइंट है वाटर का सर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तो सर फ्रीजिंग पॉइंट क्या है सर?
हाँ बेटा, फ्रीजिंग पॉइंट वाटर का है जीरो डिग्री सेल्सियस। अब इसे बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सारे बच्चे ध्यान से सुनेंगे, ट्वेल्थ क्लास पास कर लेंगे फिर भी समझ नहीं आता बच्चों को। जीरो डिग्री सेल्सियस पे बर्फ, ये है क्या, आइस। अब इस टेम्परेचर से नीचे टेम्परेचर अगर जाएगा, कितना नीचे, नीचे का मतलब क्या होगा, कौन बता रहा है नीचे का मतलब? मैं जीरो से नीचे ले आ रहा हूँ टेम्परेचर, बताओ कौन बता रहा है? किसी बच्चे से पूछ लो, अंशुमान से पूछ लो।
सर सर मतलब पानी का
सर माइनस वन हो जाएगा sir minus one
मुझे टेम्परेचर बताओ, टेम्परेचर कम हो जाएगा नहीं, मुझे टेम्परेचर बताओ, गिनती।
sir minus one
Minus one, minus two, minus three, तो बर्फ जमने लगेगी, क्या होने लग जाएगी, फ्रीजिंग, क्या होने लग जाएगी, क्या होने लग जाएगी? फ्रीजिंग। तो zero degree Celsius is the freezing point of water लिख लो। यार क्या क्वेश्चन पूछा है यार, मजा आ गया। फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर मैं बताने ही वाला था, freezing point of water zero degree Celsius. अब लेकिन अब सुनना मेरी बात, सुनना मेरी बात। अब बर्फ जो है ना, अब बर्फ जो है जीरो डिग्री पर है, किस पे है बताना? जीरो डिग्री पर। चलो बर्फ कितने, चलो बर्फ अब किस पे है? जीरो डिग्री पर नहीं, माइनस थ्री पर है। जब मैंने फ्रीजर से निकाला बर्फ को तो वो माइनस थ्री पर है। अब मैंने बाहर निकाल लिया, क्या निकाल लिया? बाहर निकाल लिया फ्रीजर से बर्फ को, निकाल लिया, अपने हाथ में लिया। अब टेम्परेचर बढ़ेगा कि घटेगा? जल्दी बताओ, बढ़ेगा? इशारा करो, बढ़ेगा कि घटेगा? टेम्परेचर घटेगा। अरे फ्रीजर से बाहर आया है बर्फ तो बढ़ेगा कि घटेगा टेम्परेचर? बढ़ेगा, वेरी गुड, बढ़ेगा टेम्परेचर, वेरी गुड, बढ़ेगा। टेम्परेचर ऊपर जाएगा तो माइनस वन तक तो बर्फ में ही रहेगा, वो बर्फ ही रहेगा। जीरो डिग्री पे आते ही वो पानी में बनने शुरू हो जाएगा, मेल्ट होना, क्या हो जाएगा? मेल्ट होना भी शुरू हो जाएगा। तो याद रखो मेल्टिंग और फ्रीजिंग पॉइंट दोनों जीरो डिग्री सेल्सियस होता है वाटर का। लिख लीजिए, melting and freezing point of water is zero degree Celsius. दोनों ही पॉइंट पर जीरो डिग्री पर ही वो बर्फ बनना शुरू होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस पर ही वो बर्फ मेल्ट होना शुरू होता है। अगर बर्फ होगा तो पिघलना शुरू कर देगा, अगर पानी होगा तो जमना शुरू कर देगा। Zero degree Celsius is freezing and melting point of water. बड़ा सुंदर क्वेश्चन था, बहुत अच्छा, थैंक्स सारे बच्चे, साहिल को थैंक्स बोलो, इसने अच्छा क्वेश्चन पूछा है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं बच्चों। ट्रांसपीरेशन में किसी को दिक्कत? ट्रांसपीरेशन में किसी को दिक्कत? ट्रांसपीरेशन किसी को दिक्कत? चलो समझाते हैं। पानी ओशियन से वेपर बनता है इवेपोरेशन में, है ना? समझ में आ रही है बात? चलो समझा रहे बेटा, हैंड्स डाउन कर लो। पानी ओशियंस में वेपर बनता है, ठीक है, लेकिन पानी एक और तरीके से वेपर्स बनता है। पौधों में, पौधों में रूट से पानी आता है। कौन ट्रांसपोर्ट करते हैं? लिख लो, xylem is the tissue which transport water. Xylem is the tissue which transport water from root to shoot. लिख लीजिए जाइलम टिश्यू, लिखिए जाइलम टिश्यू पानी को पौधों में जड़ से पत्तियों तक पहुंचाते हैं। लिखिए from root to shoot, xylem transport water from root to shoot. Xylem tissue होते हैं, जैसे हमारे अंदर टिश्यू है ना अलग अलग है कि नहीं है, ऐसे ही जाइलम और फोलेम दो टिश्यू होते हैं। Phloem, phloem food, phloem food को पहुंचाता है। किसको पहुंचाता है? फोलेम फूड को पहुंचाता है, पहुंचाता है phloem. Phloem transport food in various parts of अब ये फूड बनता कहाँ पे है प्लांट्स में? याद रखना पत्तियों में। तो पत्तियों में जब खाना तैयार हो जाता है, लीव्स में जब खाना तैयार हो जाता है, उसको कौन ट्रांसपोर्ट करेगा? तो phloem transport food from leaves to different part of water plants. Phloem transport food from leaves to different parts of plant. तो जाइलम का काम होता है पानी और मिनरल्स को, पानी को और मिनरल्स को सप्लाई करना। पानी और जमीन से जो मिनरल्स मिलते हैं, मिनरल्स, नाइट्रेट एंड ऑल, ठीक है, इसको, इसको सप्लाई करता है कौन? जाइलम। और फोलेम क्या करेगा? किचन में खाना बन गया है तो बच्चे जाएंगे डिस्ट्रीब्यूट करके आएंगे। बात कराओ सर साहिल से, क्या कह रहे हैं?
सर आपने जो बोला ना सर फोलेम,
हाँ फोलेम।
यस सर, वो फोलेम नहीं होता सर, वो फ्लोएम होता है सर।
बेटा मैं, मेरी प्रोनाउंसिएशन खराब है, यही है, मैं क्या करूं? मैं, मैं हिंदी मीडियम स्कूल में पढ़ा। चलो फ्लोएम होता है, ओके ठीक है, मान लिया फ्लोएम। चलिए फ्लोएम जो होता है, साहिल ने कहा फ्लोएम होता है, मैं अपनी गलती स्वीकार करता हूं। फ्लोएम ये फूड के लिए होता है, बेसिकली साइंस समझने वाली है। Very good. Xylem, xylem transport करता है मिनरल और वाटर को। अब देखो, जैसे पृथ्वी को मैंने बोल दिया है तुम्हारा काम है पेड़ों की रूट से और ऊपर तक पानी पहुंचाने का, तो पृथ्वी जाइलम बन के काम कर रहा है, पूरा पहुंचा रहा है, ठीक है। फिर मैंने बोला शानवी को, मैंने बोला तुम्हारा काम है कि जब पत्तियों में खाना तैयार हो जाएगा, किसमें? पत्तियों में खाना तैयार हो जाएगा, तो अब किचन में अगर खाना तैयार हो जाता है तो अपने घर में बच्चे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं ना, थाली ले लेके जाते हैं, सबको दे के आते हैं, लो पापा खाना खा लो, लो मम्मी खाना खा लो, बोलते हैं कि नहीं बोलते भाई? जल्दी बताओ। ऐसे ही फोलेम का काम है, ये मान लो कि फोलेम जो है वो क्रिस्टी है, तो क्रिस्टी सबको खाना दे के आ रही है, ठीक है, ठीक है भाई। तो खाना बनता कहाँ पे है? लीव्स में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पौधों में खाना पत्तियों में बनता है। पत्तियों में फोटोसिंथेसिस पढ़ाएंगे प्लांट्स, आपको बताएंगे। पौधों में खाना हर जगह नहीं बनता, लीव्स में बनता है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं, अब समझते हैं ट्रांसपीरेशन को, बहुत जल्दी समझेंगे। अब ये देखो, इसके अंदर छोटे छोटे पोर्स होते हैं, इन पोर्स को क्या बोलते हैं? स्टोमाटा। स्टोमाटा, स्टोमाटा में खाना नहीं बनता है, याद रखना। स्टोमाटा में गैसियस एक्सचेंज होता है, यानी पौधे सांस लेते हैं ना, क्या करते हैं पौधे? ऑक्सीजन को छोड़ते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं। स्टोमाटा से ही गैसियस एक्सचेंज, CO2 और O2 का एक्सचेंज कहाँ से होता है? स्टोमाटा से। एक काम तो ये करता है स्टोमाटा, ठीक है, सबको क्लियर है। एक काम स्टोमाटा ने क्या किया भैया? गैसियस एक्सचेंज का काम किया स्टोमाटा ने। देखो ओपनिंग ऐसे खुल जाता है और गैसियस एक्सचेंज हो रहा है ना, गैस बाहर निकली और फिर अंदर जाएगी। कौन जाएगा अंदर? अंदर जाएगा CO2 और बाहर आएगा O2, क्योंकि हमें चाहिए O2। पेड़ काटोगे तो O2 कहाँ से मिलेगा? चलो अब इसी स्टोमाटा में जब जाइलम ज्यादा काम कर देता है ना, पानी ज्यादा पहुंचा देता है, जब पानी की मात्रा पेड़ों में ज्यादा हो जाती है, हो जाएगी कि नहीं हो जाती? पेड़ों में पानी की मात्रा जब ज्यादा हो जाएगी तो ज्यादा वादा कोई चलता नहीं है। बॉडी में अगर ज्यादा खाना खाओगे तो क्या होगा? सारा बाहर, क्या हो जाएगा? सारा बाहर हो जाएगा, हो जाएगा ना। तो ऐसे ही ये पौधे भी क्या करते हैं, स्टोमाटा के थ्रू सारे के सारे एक्स्ट्रा पानी को वेपर्स क्या बना देते हैं, वेपर्स बना देते हैं। और इसी को हम क्या बोलते हैं, ट्रांसपीरेशन। क्या बोलते हैं? Transpiration. When, when leaves, leaves क्या करती हैं, leaves leave water from stomata in the form of vapours, it is called transpiration. समझ में आई बात? बात समझ में जिसको आ गई उसका कभी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। पत्तियां जो होती हैं वो ट्रांसपीरेशन करती हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, क्वेश्चन ले लेते हैं बच्चे का। हाँ बेटा बोलो, बोलो बेटा।
सर, सर, पानी तो निकल जाता है, लेकिन सर, सर जो एक्स्ट्रा फूड होता है वो ग्लूकोज में जाता है।
एक्स्ट्रा फूड, एक्स्ट्रा फूड कहाँ बनाएंगे प्लांट यार। चलिए कंडेंसेशन देखते हैं, ठीक है। स्टोर करते हैं अपने पास, एक्स्ट्रा फूड स्टोर होता है रूट्स के पास। वेरी गुड। एक्स्ट्रा फूड जो होता है रूट्स के पास होता है। अगर कुछ दिन पानी नहीं मिला, खाना कहाँ से बनाएंगे? तो क्या पेड़ तुरंत मर जाएंगे? आप दो चार दिन पानी नहीं देते हो क्या पेड़ सूख जाते हैं? कहीं से तो आएगा ना खाना, तो उनके पास स्टोर्ड फूड भी होता है। देखिए कंडेंसेशन में कोई प्रॉब्लम, पानी ठंडा होकर के भाप ठंडी होकर पानी बनेगा, जल्दी बोलो कोई प्रॉब्लम सर पानी। <clears throat> तो कंडेंसेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, कंडेंसेशन के बाद कौन सा आएगा, प्रेसिपिटेशन। कोई प्रॉब्लम? बारिश हो रही है, क्या प्रॉब्लम है? मजा आ रहा है, बारिश हो रही है, स्नो। याद रखना प्रेसिपिटेशन का मतलब बारिश भी, बर्फ गिरना भी, हेलस्टोन गिरना भी, किसी भी फॉर्म में, in any form water again receives to surface of earth, it is known as precipitation. जब पानी किसी भी फॉर्म में अर्थ पर वापस आता है उसे क्या कहते हैं, जल्दी बोलिए। किसी भी फॉर्म में, अगर जल्दी जल्दी में इंग्लिश में ना लिखा जाए हिंदी में लिख लो, किसी भी फॉर्म में पानी जब वापस आता है इट इज कॉल्ड प्रेसिपिटेशन। बस आपको समझना ही तो है। अरे डेफिनेशन तो बुक्स में लिखी हुई है, सम, लेकिन आज तक समझ नहीं आया, बुक्स में लिखी हुई है। <laughs> तो समझने का तो, समझने का ही तो खेल है बेटा। स्पेलिंग तो बुक से भी पता लग जाएगी, जिसने समझ लिया उसने जंग जीत ली, आज जो समझ ही नहीं पाया वो गलत कर देगा ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं प्रेसिपिटेशन के बाद।
बच्चे टाइट होके बैठे हैं, बच्चे टाइट होके। इनफिल्ट्रेशन, इनफिल्ट्रेशन। अब जो पानी वापस आया सरफेस पर, वो सॉइल से, रॉक्स से, स्टोन से छन कर, क्या होकर, छन कर, छन्नी लगी हुई है, तभी तो ग्राउंड वाटर का पानी हम लोग सीधे के सीधे पी पाते हैं। पी पाते कि नहीं पी पाते बताओ जल्दी। पूरा पानी छन्नियां लगी हुई है, क्या लगी है, फिल्टर की छन्नियां, सारी की सारी देखो छन्नी जा रही है, पूरा छन के पानी निकाल जाएगा वाटर टेबल में। Infiltration is the process of filtering surface water. जो सरफेस पर रन ऑफ होता है, रन ऑफ मतलब जो पानी बिखरा होता है वो पूरा का पूरा ग्राउंड में जाएगा, और ये पूरा ग्राउंड वाटर जो होता है ये मेंटेन होता है परकोलेशन प्रोसेस के द्वारा। तो इनफिल्ट्रेशन का मतलब सिर्फ इतना सा है, पानी का नीचे जाना, परपेंडिकुलरली नीचे जाना, फिल्टर होना, पानी के फिल्टर होने को बोलते हैं फिल्ट्रेशन। ठीक, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं बच्चों। अभी बहुत देखना भी तो तुम्हें वर्ल्ड की सैर पे ले चलूंगा आज। सारे बच्चे एकदम पूरा टाइट होकर बैठो, पहले डीप ब्रीदिंग करो, डीप ब्रीदिंग, टाइट होके एकदम सारे बच्चे। चलिए देख लेते हैं। इनफिल्ट्रेशन हमने देख लिया, पानी का फिल्टर होना यानी परपेंडिकुलरली पानी का वाटर टेबल में जाना, इसी को कहते थे इनफिल्ट्रेशन। और जैसे ही वाटर टेबल में पानी जाएगा, देख रहे हैं आप सारा प्रोसेस आ गया यहाँ पे, प्रेसिपिटेशन, बारिश हो रही है, ट्रांसपीरेशन पौधों से, दिख रहा है आपको, इनफिल्ट्रेशन यहाँ पे हो ही रहा है, और परकोलेशन प्रोसेस से ग्राउंड वाटर पूरा का पूरा क्या होता है, water table maintained through percolation. ठीक है, कई बार बोल चुका हूं पांच दिन में, परकोलेशन वाटर टेबल को मेंटेन करता है। ठीक है, स्वराज जी बताइए क्या कह रहे हैं।